Hello everyone, welcome to our channel. So NEET का एग्ज़ाम 17th July को शेड्यूल है, बट अभी काफ़ी स्टूडेंट्स के डाउट्स आ रहे हैं कि क्या नीट का एग्ज़ाम postpone होगा। तो आज की वीडियो में हम यही एनालिसिस करेंगे कि नीट का एग्ज़ाम postpone होगा या नहीं होगा। ये वीडियो पूरी तरह फैक्ट पे बेस्ड होगी ताकि आपका स्ट्रेस कम हो और आप पढ़ाई पर कंसंट्रेट कर पाओ। तो पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि क्यों NEET Exam postpone करने की डिमांड हो रही है। तो पहला रीज़न तो ये हो सकता है जिसकी वजह से स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे हैं कि NEET Exam postponed हो। तो वो रीज़न ये है कि जैसा कि आप जान ही रहे होंगे कि अभी असम फ्लोट की सिचुएशन फेस कर रहा है, जिसकी वजह से असम स्टूडेंट्स के लिए अनफेयर होगा कि ऐसे सिचुएशन में एग्ज़ाम हो। बट इसी पॉइंट को अगर हम थोड़ा कंपेयर करेंगे प्रीवियस ईयर से, तो आप सभी को याद होगा कि पहले भी उड़ीसा में फ्लोट्स आई थी, उस टाइम भी सिचुएशन ऐसी ही थी, बट एग्ज़ाम postpone नहीं हुआ था। बट एनटीए ने उड़ीसा के लिए अलग से पेपर कंडक्ट करवाया था। तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। किसी भी नेचुरल क्लाइमिटीज़ में एक रीजनल अफेक्ट हो तो NEET Exam postpone नहीं होगी, लेकिन फ्लोड एरियाज़ के बच्चों के लिए दूसरा एग्ज़ाम डेट शेड्यूल होगा। तो इस पॉइंट से क्लियर हो जाता है कि नीट का एग्ज़ाम postpone नहीं। तो अब आते हैं सेकंड पॉइंट पर। तो जो स्टूडेंट CUCET का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनका एग्ज़ाम और NEET Exam का डेट क्लैश कर रहा है। तो प्रीवियस ईयर को देखें तो पता चलेगा कि पहले भी ऐसा हो चुका है। इसमें वही बात आती है कि नीट वाले स्टूडेंट्स के लिए CUCET का पेपर एग्जैक्ट वही डेट पर तो नहीं होगा। NEET Exam का डेट यानी कि 17 July को CUCET का एग्ज़ाम नहीं है। हाँ, थोड़ा प्रॉब्लम होगा कि नीट और CUCET का एग्ज़ाम डेट आसपास है, तो इस पॉइंट से भी ये बात क्लियर हो जाती है कि नीट का एग्ज़ाम postpone नहीं होगा। तो अब नेक्स्ट रीज़न पर आते हैं। तो आपको पता ही होगा कि अभी कुछ स्टेट्स में 144 धारा लगी हुई है, तो जो बच्चे उस स्टेट से बिलोंग करते हैं उनके लिए दिक्कतें हो सकती हैं। तो देखिए, अगर गवर्नमेंट एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही होगी तो उनको सारी बातों की जानकारी तो होगी ही, तभी सारा कुछ सोचने के बाद ही डिसीज़न लिया गया होगा। वीडियो को कंक्लूड करें तो बात यही आती है कि आप लास्ट के 15 से 20 दिनों के लिए इन सब चक्करों में ना पड़े। ये लास्ट के कुछ दिन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर यहाँ आपने कंसंट्रेट नहीं किया तो आपका पूरा ईयर वेस्ट हो सकता है। आप इनमें से किसी इशूज़ की वजह से डेट एक्सटेंड करवाना चाहते हो तो, तो आप चाहो तो ट्विटर पर कैंपेन चला सकते हो जिससे एग्ज़ाम postponed हो, लेकिन इससे भी आपको थोड़ा वक्त मिलेगा प्रिपरेशन के लिए, मगर छुटकारा नहीं। तो अपने फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए फिजूल चीज़ों में ना पड़े और अपना टाइम वेस्ट ना करें, और आपका पूरा फोकस NEET preparation पर ही होना चाहिए। तो आप पढ़ाई पर ध्यान लगाइए and all the best for your exams.
तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही रेगुलर नीट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching.